गुड मॉर्निंग बच्चों, यह वीडियो आपको Virgin Mary Higher Secondary School Ujjain द्वारा प्रेषित किया जा रहा है। आज हम पाठ एक सूर के बालकृष्ण का अर्थ समझेंगे। इस पाठ के रचनाकार सूरदास जी हैं। हम सभी जानते हैं कि सूरदास जी के आराध्य प्रभु श्री कृष्ण हैं। इस कविता में सूरदास जी ने श्री कृष्ण की लीलाओं का बड़ा सुंदर वर्णन किया है। माता यशोदा के वात्सल्य और अभिलाषा का वर्णन है। श्री कृष्ण के मथुरा जाने पर किस प्रकार एक राहगीर के माध्यम से माता यशोदा माता देवकी को संदेश भेजकर श्री कृष्ण के प्रति अपनी चिंता व प्रेम व्यक्त करती हैं, इसका बड़ा ही सुंदर वर्णन इन पदों में किया गया है। बच्चों, अब हम एक एक पद पढ़ेंगे और उसका अर्थ समझेंगे। जसुमति मन अभिलाषा करे, कब मेरो लाल घुटरू वनी रेंगे, कब धरनी पग द्वेक धरे, कब द्वे दांत दूध के देखूं, कब तोतरे मुख वचन झरे, कब नंद ही बाबा कही बोले, कब जननी कही मोहि ररे, कब मेरो अचरा गही मोहन, जोई सोई कही मोसो झगरे, कब धो तनक तनक कछु खई हो, अपने कर सो मुख ही भरे, कब हंसी बात कहेगो मोसे, जा छबिते दुख दूर हरे। श्याम अकेले आंगन छाड़े, आप गई कछु काजु धरे, इही अंतर अधवाई उठियो एक, गरजत गगन सहित अगहरे, सूरदास ब्रज लोग सुनत धुनि, जो जह तह सब अतहि डरे। बच्चों, इस पद में अपने लाडले श्री कृष्ण के प्रति माता यशोदा के मन में क्या क्या अभिलाषाएं हैं, इसका वर्णन है। कवि कहते हैं, श्री कृष्ण लगभग छह सात माह के होंगे। उन्हें देखकर माता अभिलाषा करती हैं कि मेरा कान्हा कब घुटनों के बल चलेगा और कब वो अपने नन्हे नन्हे पैरों से दौड़ेगा। माता सोचती हैं कब श्री कृष्ण के मुख में दूध के दो दांत दिखाई देंगे, कब कान्हा अपनी तोतली भाषा में नंद को बाबा और मुझे माता कहकर बुलाएगा, कब मेरा आंचल पकड़कर मुझसे जोई सोई कहकर मुझसे झगड़ा करेगा, कब मुझसे हट यानी जिद करेगा, कब अपने छोटे छोटे हाथों से खाना खाते हुए अपने मुख को भर लेगा। मुख को भर लेना बच्चों मतलब हमने देखा होगा छोटे बच्चे अपने हाथों से जब खाना खाते हैं तो थोड़ा गिरता है, थोड़ा उनके हाथ में लगा रहता है, थोड़ा मुख के अंदर जाता है और बहुत सारा उनके चेहरे पर लगा रहता है। जो चेहरे पर लगा रहता है उसको कहते हैं मुख को भर लेना। मेरे कान्हा की सुंदर छवि देखकर मेरे सारे दुख दूर हो जाएंगे, ऐसी आशा करती हुई माता यशोदा श्री कृष्ण को आंगन में खेलता हुआ छोड़कर घर का कुछ काम करने अंदर चली जाती हैं। इसी बीच आंधी उठती है और आकाश में गर्जना करते हुए बादल छा जाते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, आकाश में गर्जना को सुनकर ब्रजवासी जो जहाँ थे वहीं पर भयभीत होकर रुक जाते हैं।
आजु मैं गाई चरावन जई हूँ, वृंदावन के भांति भांति फल अपने कर में खई हूँ। ऐसी बात कहो जनि बारे, देखो अपनी भांति। तनक तनक पग चली हूँ, कैसे आवत हैं वे राती। प्रात जात गैया ले चारन, घर आवत हैं साँझ। तुम्हरो कमल बदन कुम लई है, रेंगती घामही मांझ। तेरी सो मोहि घाम न लागत, भूख नहीं कछु नेक। सूरदास प्रभु कहियो न मानत, परियो आपनी टेक। बच्चों, इस दूसरे पद में श्री कृष्ण के बाल हट का बड़ा ही सुंदर वर्णन किया गया है। श्री कृष्ण कहते हैं, हे माँ, आज मैं वन में गाय चराने जाऊंगा। आज मैं वृंदावन के अनेक प्रकार के फल अपने हाथ से तोड़कर खाऊंगा। यह सुनते ही माता यशोदा बोलती हैं, मेरे लाडले, तुम अभी बच्चे हो, बड़ों की देखा देखी मत करो और ना ही ऐसा सोचो। माता बोली, तुम्हारे पैर छोटे छोटे हैं और वन बहुत दूर है, तुम चलकर कैसे जा पाओगे? ग्वाल बाल प्रातः काल गायों को लेकर जाते हैं और शाम को बहुत देर से लौटते हैं। धूप और गर्मी में चलने से तुम्हारा कमल के जैसा कोमल मुख मुरझा जाएगा। माता यशोदा द्वारा वन की कठिनाइयों को सुनकर श्री कृष्ण बोले, माँ, मुझे तेरी कसम, मुझे ना तो गर्मी लगेगी और ना ही मुझे भूख प्यास सताएगी। मैं तो आज गाय चराने वन में अवश्य जाऊंगा। सूरदास जी कहते हैं कि श्री कृष्ण अपनी माँ का कहना नहीं मानते और अपने हठ पर टिके हुए हैं। संदेशो देवकी सो कहियो, हो तो धाई तिहारे सुत की मया करत ही रहियो। जदपि टेव तुम जानती उनकी, तो मोहि कही आवे। प्रात होत मेरे लाड़ लड़ेते, माखन रोटी भावे। तेल उपटनो अरु तातो जल, ताही देख भजी जाते। जोई जोई मांगत सोई सोई देती, क्रम क्रम करी नहाते। सूर पथिक सुनि मोहि रेन दिन, बड़ियो रहत उर सोच। मेरो अलक लड़े तो मोहन, वे है करत संकोच। बच्चों, इस पद में बताया गया है कि किस प्रकार श्री कृष्ण जब अपने माता पिता और गोपियों की खबर लेने अपने मित्र को ब्रज भेजते हैं तो माता यशोदा क्या संदेश भेजती हैं, इसका बड़ा ही मार्मिक वर्णन इस पद में किया गया है। श्री कृष्ण अपने मित्र उद्धव को गोपियों, नंद बाबा और माता यशोदा को धीरज बंधाने के लिए जब ब्रज भेजते हैं तो सबसे मिलने के बाद जब उद्धव जी मथुरा वापस आने लगते हैं तो माता यशोदा माता देवकी के नाम एक संदेश भेजती हैं। वे कहती हैं, हे राहगीर, कृष्ण की जननी देवकी को मेरा संदेश देना कि मैं तुम्हारे पुत्र पर अपना अधिकार नहीं जता रही हूँ। मैं यह स्वीकार करती हूँ कि श्री कृष्ण की माँ तुम ही हो, मैं तो सिर्फ उसका पालन पोषण करने वाली धाय हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम कृष्ण की सभी रुचियों अर्थात पसंद और आदतों से भली प्रकार परिचित हो, फिर भी मुझसे रहा नहीं जा रहा है, इसलिए कह रही हूँ कि मेरे लाडले को प्रातःकाल माखन रोटी का नाश्ता अच्छा लगता है। वह तेल, उपटन, गर्म पानी आदि नहाने की चीज़ों को देखकर दूर भाग जाता है, फिर एक एक कर अपनी फरमाइशें रखता है। मैं उसकी सारी मांगों को पूरा करती हूँ। इतने नखरे करने के बाद ही वह स्नान करता है। यशोदा उद्धव से कहती हैं कि मेरा कृष्ण बहुत संकोचशील स्वभाव का है, वह देवकी से कुछ नहीं कहेगा। देवकी की रुचि और आदतों के अनुसार अपने मन को मार कर चलेगा। इसी कारण मैं रात दिन चिंता में रहती हूँ। चिंता के कारण ना तो मुझे रात को नींद आती है और ना ही दिन को चैन पड़ता है। बच्चों, इस कविता में आए कठिन शब्दों के अर्थ मैं आपको बता रही हूँ, जिनकी सहायता से आप अर्थ अच्छे से समझ सकेंगे और याद भी कर सकेंगे।